So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज बात करेंगे तीन दिग्गज शेयर के बारे में जो है IT sector के। सो गाइस, बात करेंगे TCS के बारे में, wipro के बारे में और साथ ही बात होंगी Infosys के बारे में। सो गाइस, यहाँ पर तीनों ही शेयर्स को हम Covered करेंगे और बिल्कुल एक इंपॉर्टेंट वीडियो है। और यहाँ पर आपके मन में भी एक क्वेश्चन होगा कि जिस तरीके से यहाँ पर जो IT sector के जो शेयर है वो गिर रहे थे, तो यहाँ पर सबके मन में क्वेश्चन होगा ही होगा कि क्या ये शेयर अभी भी गिरेंगे, क्या गिरावट ख़त्म हो गई है और ये स्टॉक क्या अभी बढ़ने वाले हैं या नहीं। तो गाइस, काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, बट अगर देखें तो यहाँ पर IT sector में तीनों ही शेयर्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं जो हमें समझना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ेस हैं जो हमें समझना चाहिए। तो यहाँ पर काफ़ी कुछ बातों है, बातें हैं जो उन-, जिन्हें हम Covered करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलते हैं स्टॉक्स के ऊपर। सो गाइस, Infosys की अगर बात करें तो Infosys Ltd में आज क्या कारोबार इसका रहा है। पंद्रह सौ आठ रुपये के लेवल पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी। उनतीस रुपये पैंतालीस पैसे तक का एक मोमेंटम ऊपर की ओर का आया है। 1.99% के हिसाब से ये शेयर बढ़ा है गाइस। तो बिल्कुल कंसिस्टेंट तरीके से स्टॉक यहाँ पर रिटर्न इसने दिए हैं और वही अब बात करेंगे शेयर में आगे क्या हो सकता है। सो गाइस, बढ़ते हैं अब आगे और देखते हैं इसके लेवल्स को कि क्या इसके लेवल्स इसके फेवर में हैं। तो चलते हैं गाइस। सो पैटर्न की अगर बात करें तो Infosys के क्या पैटर्न्स यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। Infosys के पैटर्न्स की अगर बात करें तो एक फॉलिंग वेज पैटर्न यहाँ पर बन रहा है। तो गाइस, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं फोर आवर टाइम फ्रेम पर। तो कल का दिन काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है यहाँ पर Infosys के लिए। क्यों इम्पोर्टेंट है आप देख सकते हो। फॉलिंग वेज पैटर्न बन रहा है और बिल्कुल ब्रेकआउट के करीब यहाँ पर नज़र आ रहा है। स्टॉक में यहाँ पर हुआ क्या, बिल्कुल अपसाइड डाउन मोमेंटम चले, यहाँ पर सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर भी गया। फिर यहाँ पर हुआ क्या, यहाँ पर एक रेंज में स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा था, उस रेंज को ऑलमोस्ट ये ब्रोक करने वाला है, यहाँ पर ये ब्रेक करने वाला है। और ब्रेकआउट मिलते ही अगर बड़ा टारगेट आप प्रिडिक्ट अगर कर रहे हो तो गाइस यहाँ पर सत्रह सौ रुपये का टारगेट आपको मिलने वाला है। जो ह्यूज गैप डाउन हुआ था उसे फील करने की कल कोशिश होंगी। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर Infosys को इग्नोर मत करना, क्योंकि ये शेयर यहाँ पर तगड़े रिटर्न देगा ही देगा। सो गाइस यहाँ पर न्यूज़ की बात करें, सो Infosys की बात करें, Infosys is the second most valuable Indian brand with 52% increase in brand value at 12.8 billion dollar. The report noted the Infosys brand now saw significant growth during the pandemic.
With its brand value increase from under 7.1 billion pre pandemic. तो यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर एक चीज़ अगर कहूँ तो पहले जो प्री पैंडेमिक जो इसका जो इंक्रीज़ हुआ था तो 7.1 बिलियन डॉलर था, और वहाँ से अगर देखा जाए तो 52% इंक्रीज़ हुआ है। और कितना यहाँ पर इसका जो ब्रांड वैल्यू है कितना हो गया है गाइस, बारह मिली बारह पॉइंट आठ बिलियन डॉलर। तो काफ़ी बड़ी बात है। और इसके नीचे भी काफ़ी सारी कंपनीज है, but second most valuable valuable company की अगर बात करें तो Infosys है। तो गाइस बिल्कुल Infosys में एक पॉजिटिव न्यूज़ हमें दिखाई दे रही है। सो गाइस यहाँ पर Infosys की बात तो हमने कर ली। अब जो सेकंड स्टॉक है हमारा वो है यहाँ पर TCS। TCS में एक्चुअल में चल क्या रहा है। TCS की अगर बात करें तो TCS में आप देख सकते हो टाटा कंसल्टेंसी सर्विस लिमिटेड इसका पूरा नाम है। टाटा का एक दमदार शेयर है, ह्यूज मार्केट कैप है स्टॉक का। 3425 रुपीज़ के लेवल पे इस शेयर ने यहाँ पर क्लोजिंग दी। 69.80 रुपीज़ के आसपास की बढ़त हमें इस शेयर में देखने को मिली है। 2.08% के हिसाब से इंक्रीमेंट है। मार्केट कैप आप देखो गाइस, क्या मार्केट कैप है, 12.52 लाख करोड़ का मार्केट कैप है। और इस स्टॉक में अगर न्यूज़ की हम बात करें तो आप देखो तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा, Tata become the most valuable Indian brand. Tata का जो ब्रांड है, जो IT sector का जो ब्रांड है, यहाँ पर 24 बिलियन के आसपास का इसका ब्रांड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। तो गाइस इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ और क्या होगी। आज तो बिल्कुल इस इन शेयर्स में तेज़ी आई है, बट कल कितनी तेज़ी आएगी वो देखना होगा। 24 बिलियन डॉलर का जो ब्रांड वैल्यू है काफ़ी तगड़ा है गाइस। और बिल्कुल यहाँ पर इसके लेवल्स को अगर आप देखोगे तो आपको ह्यूज ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर जो गैप डाउन्स हुए थे, जहाँ पर बिल्कुल उन्हें यहाँ पर फील करेगा, यहाँ पर ऑलमोस्ट इसने फील तो किया ही था, बट हम बात कर रहे हैं एज अ स्विंग ट्रेडर अगर आप हो तो यहाँ पर बिल्कुल आपका पैसा बिल्कुल बनेगा ही बनेगा, क्योंकि यहाँ पे जो टारगेट निकल के आता है इस फॉलिंग वेज पैटर्न के साथ, वो टारगेट यहाँ पर है अड़तीस सौ रुपये का और चौंतीस सौ तेईस रुपये के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। फॉलिंग वेज पैटर्न यहाँ पर बना हुआ है, आप देख सकते हो। ब्रेकआउट इस शेयर में मिला है और यहाँ से अड़तीस सौ रुपये का जो टारगेट है, जो टारगेट यहाँ पर नज़र आ रहा है, बिल्कुल अजीब होने वाला है गाइस। और हाई वॉल्यूम के साथ ये ऊपर जाता हुआ नज़र आएगा। 28 लाख के आसपास का डिलीवरीज यहाँ पर उठाई गई है। 85% जो लोग हैं यहाँ पर TCS में, जो लोग हैं इसे बाय करने के लिए कह रहे हैं, लगभग 85% लोग सिर्फ नाइन परसेंट लोग ही है जो सेल करने के लिए कह रहे हैं और बच जाते हैं सिक्स परसेंट लोग जो कह रहे हैं गाइस होल्ड के लिए। अब जो हमारा सेकेंड वैल्यूएबल स्टॉक है वो है Wipro लिमिटेड। Wipro यहाँ पर ब्रांड वैल्यूएबल की अगर बात करें, ब्रांड वैल्यू कितना है Wipro का भी अच्छा ही है, बट उसकी यहाँ पर कोई न्यूज़ नहीं है। बट आईटी सेक्टर का ये भी एक दमदार शेयर है Wipro लिमिटेड। चार सौ चौहत्तर रुपये पचास पैसे के लेवल पे स्टॉक यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ आज नज़र आया है। तीन रुपये पचहत्तर पैसे तक की तेज़ी देखने को हमें मिली है ज़ीरो पॉइंट एटी परसेंट के हिसाब से। मार्केट कैप तगड़ा है two point fifty nine lakh crore का। अब बढ़ते हैं गाइस Wipro की बात करें तो कहीं ना कहीं Wipro यहाँ पर जो इनकी जो यहाँ पर मैक्योर्ड की जो रेटिंग होती है Wipro में, वो रेटिंग यहाँ पर अपग्रेड हुई है। साथ ही जे एस डब्ल्यू और बैंक ऑफ बड़ौदा की भी है, बट आईटी सेक्टर की हम बात करें तो Wipro में जो इनकी मैक्योर्ड यहाँ पर जो रेटिंग है वो अपग्रेड हुई है, बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव न्यूज़ है ये भी। और बिल्कुल आज ही की ये न्यूज़ है, 71 लाख के आसपास का वॉल्यूम आज देखने को मिला, डिलीवरीज आज उठाई गई है। 90 परसेंट लोग बाय के लिए कह रहे हैं, 5 परसेंट लोग होल्ड के लिए कह रहे हैं, 5 परसेंट लोग सेल के लिए, यानी 95 परसेंट लोग हैं जो बिल्कुल Wipro में नज़र आते हैं गाइस, पॉजिटिव पॉजिटिव नज़र आ रहा है। लेवल्स की बात करूँ तो यहाँ पर अगर आप देखोगे Wipro में पहले साइडवेज स्टॉक ने कंसोलिडेट किया, फिर यहाँ से बड़ा सपोर्ट लेता हुआ स्टॉक ऊपर गया, double bottom double top pattern बना, फिर यहाँ से एक फॉल बताया शेयर ने और यहाँ से एक बढ़त हमें देखने को मिल रही है। तो गाइस 500 से यहाँ पर कई बड़े बड़े लेवल्स Wipro में अचीव होने वाले हैं। सो गाइस ओवरऑल हमने यहाँ पर तीनों ही शेयर को डिस्कस कर लिया है, TCS, Wipro, Infosys, तीनों ही शेयर यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.